हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स आज हम Cycas के PART-IV में Cycas के स्पोरोफिटिक प्लांट में रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे। आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि Cycas में Vegetative reproduction या कायिक जनन किस प्रकार से होता है। Vegetative reproduction is by means of bulbils. Cycas में बल्बिल्स या पत्र प्रकलिकाओं के माध्यम से इसके अंदर कायिक जनन या Vegetative reproduction होता है। It is develop in crevices of scale leaves and leaf bases at the basal part of old stem. Cycas के जो ओल्ड स्टेम है उसके बेस पर यानी कि आधारीय क्षेत्र में जो स्केली लीव्स प्रेजेंट है या फोलियस लीव्स का बेस है उस पर ये बल्बिल्स बनते हैं और जैसे ही ये बल्बिल्स, अ, मेन मदर प्लांट से अलग होते हैं ये नए प्लांट के रूप में डेवलप हो जाते हैं। Produces new plant on detachment. Means old stem के नीचे की ओर कुछ पत्र प्रकलिकाएँ जो फूली हुई होती हैं ये जैसे ही अपने मदर प्लांट से अलग होकर के ज़मीन पर गिरती हैं वहाँ पर इनसे एक नया Cycas का प्लांट डेवलप हो जाता है। ये तो हुआ Cycas में Vegetative reproduction या कायिक जनन का तरीका। दूसरा, हमारे Cycas के जो स्पोरोफिटिक प्लांट या बीजाणुद्भिद प्लांट हैं उनके अंदर रिप्रोडक्शन, अ, माइक्रोस्पोर्स और मेगास्पोर्स के द्वारा होता है। Plants are strictly dioecious. Cycas के प्लांट डाइशियस हैं, मीन्स इसमें मेल प्लांट और फीमेल प्लांट अलग-अलग होते हैं। Male structures are in the form of a compact conical body called male strobilus और male cone. Cycas के अंदर जो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है उसे हम male cone कहते हैं। ये कोन के आकार के होते हैं और इनके अंदर बहुत सारे माइक्रोस्पोर्स या लघु बीजाणु बनते हैं। Female structures are not present in the form of compact cones, but they are loosely arranged and called megasporophylls. Cycas के प्लांट में जो फीमेल प्लांट है, मीन्स जो मादा पौधा है, उसके अंदर फीमेल कोन्स नहीं बनके मेगास्पोरोफिल्स ही प्रेजेंट होते हैं और इन मेगास्पोरोफिल्स के बेस पर ओव्यूल्स मौजूद होते हैं। तो Cycas में male cone तो होता है लेकिन फीमेल कोन नहीं होता है, क्योंकि इसके जो मेगास्पोरोफिल्स हैं वो लूजली अरेंज होते हैं और कोन की शेप में मौजूद नहीं होते।
Male cone. आज के लेक्चर में हम मेल कोन या नर कोन के बारे में बात करेंगे। It is very large, conical और ovoid in structure, reaching sometimes up to 0.5 metre in length. इनका आकार बहुत बड़ा होता है। प्रीवियस लेक्चर में जब हमने Cycas की मॉर्फोलॉजी के बारे में पढ़ा था तब भी आपको बताया गया था कि जो Cycas का पेड़ है वो काफ़ी बड़ा पेड़ है और इसके अंदर जो फोलिएज लीव्स हैं वो कुछ मीटर तक लंबी हो सकती हैं। उसी प्रकार से इसका जो मेल कोन है, जो कि नर शंकु है, वो भी लगभग आधा मीटर लंबा हो सकता है। In the center of each male cone is present a cone axis which is clearly seen in LS. और अगर हम किसी भी कोन का एलएस काटें तो उसके सेंटर में हम एक एक्सिस देख सकते हैं और इस एक्सिस के चारों ओर बहुत सारी माइक्रोस्पोरोफिल्स या लघु बीजाणुपर्ण मौजूद होते हैं। On the cone axis are attached many leafy structures at right angle. These are called microsporophylls. जिस तरीके से हम डायग्राम में देख पा रहे हैं कि बहुत सारे लघु बीजाणुपर्ण या माइक्रोस्पोरोफिल हमारे कोन के एक्सिस के चारों ओर लगे हुए हैं। At the base of the male cone are present many young leaves और कोन के बेस पर बहुत सारी छोटी पत्तियां लगी हुई होती हैं। All the microsporophylls in the male cone are fertile except a few at the base and few at the apex. हमारा जो मेल कोन है बहुत ज़्यादा बड़ा है, लगभग आधा मीटर तक इसकी लेंथ या हाइट हो सकती है। तो इसके अंदर जो भी स्पोरोफिल्स या लघु बीजाणु पर्ण मौजूद हैं वो सभी के सभी फर्टाइल होते हैं। कुछ बेस वाले अगर हम बीजाणु पर्ण को छोड़ दें या फिर जो टॉप पर हैं, उसके अलावा ज़्यादातर जो भी लघु बीजाणु पर्ण हैं उन सभी के लोअर सरफेस पर बीजाणु धानियाँ लगी हुई होती हैं। मीन्स हमारे जो माइक्रोस्पोरोफिल्स हैं वो ज़्यादातर फर्टाइल होते हैं। माइक्रोस्पोरोफिल्स मीन्स लघु बीजाणु पर्ण, माइक्रोस्पोरेंजिया लघु बीजाणु धानी एंड माइक्रोस्पोर मीन्स लघु बीजाणु। बहुत सारे माइक्रोस्पोरोफिल्स या लघु बीजाणु पर्ण एक एक्सिस के चारों ओर लगे रहते हैं, कॉम्पैक्टली अरेंज रहते हैं, जिसे हम कोन कहते हैं। और एक लघु बीजाणु पर्ण के बेस पर मीन्स नीचे के सरफेस पे बहुत सारी लघु बीजाणु धानियाँ या माइक्रोस्पोरेंजियम लगे हुए होते हैं और एक लघु बीजाणु धानी में बहुत सारे माइक्रोस्पोर या लघु बीजाणु मौजूद होते हैं।
अगर हम एक माइक्रोस्पोरोफिल को मेल कोन से अलग कर लें, क्योंकि जैसा कि हमने प्रीवियस डायग्राम में देखा कि एक मेल कोन में एक एक्सिस है जिसके चारों ओर बहुत सारे माइक्रोस्पोरोफिल्स लगे हुए हैं, और अगर इस एक मेल कोन के एक माइक्रोस्पोरोफिल को अलग किया जाए तो हम देखते हैं कि ये जो हमारा माइक्रोस्पोरोफिल है वो इस तरीके से एक लंबी पतली लीफी स्ट्रक्चर है जिसके नीचे की सरफेस पे बहुत सारे माइक्रोस्पोरेंजियम या लघु बीजाणुधानियाँ लगी हुई हैं। Microsporophylls are flat, leaf like, woody and brown coloured structure with narrow base and expanded upper portion. जो हमारा एक लघु बीजाणु पर्ण है या माइक्रोस्पोरोफिल है वो एक फ्लैट स्ट्रक्चर है, जैसा कि हम यहाँ देख पाते हैं। ये माइक्रोस्पोरोफिल है जो कोन से अलग किया गया है। इसके अंदर ये जो स्पोरोफिल है लीफी स्ट्रक्चर है लेकिन वुडी है, मीन्स हार्ड है, ब्राउन कलर का है, और इसका जो टॉप पोर्शन है वो अपर पोर्शन एक्सपेंडेड है जिसे हम एपोफाइसिस कहते हैं। और बेसल जो पोर्शन है वो यहाँ पर थोड़ा सा नैरो है और इस बेस से ये हमारे एक्सिस से जुड़ा हुआ होता है। Upper expanded portion becomes pointed and called apophysis. इसे हम एपोफाइसिस कहेंगे इस टिप को। Narrow base is attach to the cone axis with a short stalk. और ये जो माइक्रोस्पोरोफिल का बेस पार्ट है वो हमारे कोन के एक्सिस से जुड़ा हुआ होता है। Each microsporophyll has two surfaces. किसी भी बीजाणु पर्ण के दो सरफेसेस हो सकते हैं। Adaxial means upper surface and abaxial means lower surface. पत्ती के दो सरफेस या दो सतह होती हैं, ऊपर वाली जिसे हम एडेक्शियल सरफेस कहते हैं और नीचे वाली सतह जिसे हम एबैक्शियल सरफेस, सरफेस कहते हैं। On the adaxial surface is present a ridge-like projection in the middle and an apophysis at the apex. अगर हम इसके एडेक्शियल सरफेस या ऊपर वाले सरफेस की बात करें तो इस तरीके से हमें बीजाणुपर्ण दिखाई देगा। इसके ऊपर की तरफ टिप पर एक एपोफाइसिस प्रेजेंट है और बीच में एक मिडल में एक प्रोजेक्शन प्रेजेंट होता है। तो इस तरीके से हमें एक बीजाणुपर्ण दिखाई देगा अगर हम इसका एडेक्शियल सरफेस या ऊपर का सरफेस देखें।
On the abaxial surface means अगर हम नीचे के सरफेस की बात करें तो वहाँ पर there are present thousands of microsporangia in the middle region in groups of 3 to 5. Each such group is called sorus. यहाँ पर सोराई या सोरस हम देख पा रहे हैं। ये है हमारा माइक्रोस्पोरोफिल का एबैक्सियल सरफेस, मीन्स नीचे का सरफेस। ऊपर की तरफ एपोफाइसिस जो एडेक्सियल सरफेस से दिखाई दे रही है, पीछे या नीचे की सरफेस की ओर बहुत सारे माइक्रोस्पोरेंजिया या बीजाणुधानियाँ लगी हुई हैं जो 3 या 4 के पेयर में हम देख सकते हैं। इस तरीके से बहुत सारे सोरस हमारे माइक्रोस्पोरोफिल के नीचे के सरफेस पर लगे हुए होते हैं। In between these groups are present many hair like structure. यहाँ पर हम देख सकते हैं 3 या 4 के ग्रुप में हमारे जो लघु बीजाणुधानियाँ हैं वो मौजूद हैं, जिसे हम सोराई कहते हैं। इनके बीच बीच में हेयर लाइक प्रोजेक्शन हम देख सकते हैं, ये प्रेजेंट होते हैं। लाइन ऑफ डेहिसेंस, एक स्पोरेंजियम की जहाँ से स्पोर्स बाहर निकलेंगे वो भी हम बीजाणुधानियों में साफ तौर से देख सकते हैं। तो एक कोन के अंदर बहुत सारे माइक्रोस्पोरोफिल या लघु बीजाणुपर्ण, एक लघु बीजाणुपर्ण को अगर हम देखें तो उसके अंदर इतनी सारी सोराई प्रेजेंट हैं और एक सोराई में 3 से 5 तक लेकर बीजाणुधानियाँ मौजूद होती हैं और एक बीजाणुधानी में बहुत सारे लघु बीजाणु मौजूद होते हैं। मीन्स एक जो मेल कोन है उसमें हज़ारों की संख्या में लघु बीजाणु या माइक्रोस्पोर्स बनते हैं। ईच माइक्रोस्पोरेंजियम, अब हम एक सिंगल बीजाणुधानी की बात करें, is an Oval और sac like structure with a short stalk. यहाँ पर हम देख सकते हैं एक लघु बीजाणुधानी, इसमें एक छोटा सा स्टॉक मौजूद है और ये ओवल शेप की है। It encloses many microspores और पॉलन ग्रेन्स। एक बीजाणुधानी के अंदर बहुत सारे माइक्रोस्पोर्स या लघु बीजाणु मौजूद होते हैं। Each pollen grain is a rounded uninucleate structure surrounded by an outer thick exine और इनर थिन इंटाइन। अगर हम एक सिंगल माइक्रोस्पोर या लघु बीजाणु की बात करें तो इसमें बाहर की ओर एक्साइन और अंदर की ओर इंटाइन नामक दो प्रोटेक्टिव लेयर्स होती हैं। एक सिंगल न्यूक्लियस बीच में मौजूद होता है और एक वैक्यूल प्रेजेंट होती है। तो एक, अ, जो बी-, लघु बीजाणु है, ऐसे बहुत सारे लघु बीजाणु एक बीजाणुधानी के अंदर मौजूद होते हैं और एक बीजाणुधानी बाहर से वॉल ऑफ माइक्रोस्पोरेंजियम कई परतीय वॉल से प्रोटेक्टेड रहती है। टेपिटम, सबसे वॉल की सबसे अंदर वाली लेयर को हम टेपिटम कहते हैं, जो डेवलपिंग माइक्रोस्पोर्स को न्यूट्रिशन या पोषण प्रदान करती है। साथ ही साथ बहुत सारे म्यूसिलेज डक्ट हम, जो डक्ट्स हैं वो हम माइक्रोस्पोरोफिल के अंदर देख सकते हैं। ये तो हुआ हमारे माइक्रोस्पोर, माइक्रोस्पोरेंजियम और माइक्रोस्पोरोफिल का स्ट्रक्चर। अब हम बात करते हैं डेवलपमेंट ऑफ माइक्रोस्पोरेंजियम की, कि Cycas में एक बीजाणुधानी किस तरीके से डेवलप होती है। It is of eusporangiate type. इसके अंदर जो बीजाणुधानियों का डेवलपमेंट है वो यूस्पोरेंजिएट टाइप है, मीन्स एक से ज़्यादा हाइपोडर्मल सेल्स होती हैं जो स्पोरेंजियल इनिशियल के रूप में काम करती है। Few hypodermal sporangial initials divide periclinally to form outer primary wall cell and inner primary sporogenous cells. यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो हाइपोडर्मल सेल है उसमें से कुछ कोशिकाएँ दूसरी कोशिकाओं के कंपैरिजन में आकार में बड़ी हो जाती हैं, मियोटिक, जो माइटोटिकली डिवाइजिबल हो जाती हैं, मीन्स जिसके अंदर समसूत्री विभाजन शुरू हो जाते हैं। और ये जो कोशिकाएँ हैं इनमें सबसे ऊपर सबसे पहले एक परिधीय विभाजन होता है, मीन्स पेरिक्लाइनल डिवीजन होता है, जिसकी वजह से ऊपर की लेयर प्राइमरी वॉल सेल की होती है, जिनसे फ्यूचर में हमारी बीजाणुधानियों में वॉल का निर्माण होता है, और जो नीचे की कोशिका है वो प्राइमरी स्पोरोजीनस सेल कहलाती है। Primary wall cells divide and redivide periclinally as well as anticlinally to form 5 to 6 cells thick wall of sporangium. अब यहाँ पर जो Cycas का स्पोरेंजियम या बीजाणुधानी है वो 5 से 7 कोशिकीय थिक होती है। इसके लिए जो हमारी फर्स्ट सेल्स थी उसके अंदर पहला विभाजन परिधीय था, उसके बाद 2 या 3 परिधीय विभाजन और होते हैं। साथ ही साथ एंटीक्लाइनल और पेरिक्लाइनल दोनों डिवीजन होने की वजह से 5 से लेकर 7 परतीय स्पोरेंजियम वॉल का निर्माण होता है। While the primary sporogenous cells divide to form many sporogenous cells. अब जो अंदर वाली स्पोरोजीनस सेल्स है इसके अंदर बहुत सारे डिवीजन होते हैं और हर प्लेन में होते हैं, और बहुत, जो fix number of sporogenous cells का वो हमारे, हमारे बीजाणुधानियों में बन जाता है।
By further divisions of sporogenous cells developed into microspore mother cells. और जब हमारे स्पोरोजिनस या सेल्स में डिवीजन या समसूत्री विभाजन, अ, पूरे हो जाते हैं, उसके बाद प्रत्येक कोशिका को हम माइक्रोस्पोर मदर सेल या लघु बीजाणु मातृ कोशिका कहते हैं। The latter divide reductionally to form haploid microspores और पोलन ग्रेन्स अरेंज्ड टेट्राहेड्रली। हर माइक्रोस्पोर मदर सेल में मियोटिक डिवीजन या रिडक्शनल डिवीजन होता है और एक अर्धसूत्री विभाजन से एक माइक्रोस्पोर से चार माइक्रोस्पोर्स या लघु बीजाणु बनते हैं। The tapetum, which is utilized for the spore formation, develop either from the outermost layer of the sporogenous tissue or from the innermost layer of wall tissue. अब जो हमारी स्पोरोजीनस, अ, टिश्यू है जिससे माइक्रोस्पोर्स बनते हैं, उसकी सबसे बाहर की परत या फिर वॉल लेयर की सबसे अंदर की परत से टेपिटम का निर्माण होता है, जो हमारे डेवलपिंग माइक्रोस्पोर्स या लघु बीजाणुओं को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती है। अब हम बात करते हैं एक सिंगल माइक्रोस्पोर या लघु बीजाणु की। Microspore is the first cell of the male gametophyte having haploid number of chromosomes. जैसे ही अर्धसूत्री विभाजन या मियोटिक डिवीजन होता है, क्रोमोसोम्स का नंबर हाफ हो जाता है, means haploid number of chromosomes हो जाते हैं। वैसे ही स्पोरोफिटिक स्टेज का एंड हो जाता है और गैमेटोफिटिक स्टेज या युग्मोद्भिद अवस्था आरंभ हो जाती है। The haploid chromosomes number in Cycas is 11। ज़्यादातर जो हमारी Cycas की स्पीशीज़ हैं उसके अंदर क्रोमोसोम्स का नंबर, हैप्लॉइड नंबर 11 होता है, लेकिन Cycas रिवोल्यूटा में ये 12 होता है। The female plants are homogametic with double X type of chromosomes, while the male plants are heterogametic having the chromosomes of XY type. तो XX जो क्रोमोसोम है वो हमारे Cycas के फीमेल प्लांट में क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं, और अगर हम मेल प्लांट के क्रोमोसोम्स की बात करें तो इसके अंदर एक्स और वाई टाइप के क्रोमोसोम्स देखने को मिलते हैं।
सो स्टूडेंट्स, इस डायग्राम में हम माइक्रोस्पोर के डेवलपमेंट को आसानी से और अच्छे से समझ सकते हैं। सबसे पहले हाइपोडर्मल सेल्स की कुछ कोशिकाएं स्पोरेंजियल इनिशियल सेल्स के रूप में काम करती हैं, मीन्स ये यूस्पोरेंजिएट टाइप ऑफ डेवलपमेंट है। पहला विभाजन परिधीय विभाजन, जिससे ऊपर की ओर प्राइमरी वॉल सेल और नीचे की ओर प्राइमरी स्पोरोजीनस सेल्स का निर्माण होता है। प्राइमरी वॉल सेल के अंदर बहुत सारे एंटीक्लाइनल और पेरिक्लाइनल डिवीजन होते हैं, जिसकी वजह से पाँच या सात परतीय माइक्रोस्पोरेंजियल वॉल बनती है। इसके सबसे अंदर की लेयर या स्पोरोजीनस टिश्यू की सबसे बाहर की लेयर से टेपिटम की कोशिकाओं का निर्माण होता है, जो डेवलपिंग माइक्रोस्पोर्स को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती है। अंदर की जो स्पोरोजीनस सेल्स थी उनके अंदर बहुत सारे विभाजन होते हैं, जिसकी वजह से माइक्रोस्पोर मदर सेल्स बनती हैं और ये microspores mother cells meiotic division या अर्धसूत्री विभाजन के बाद स्पोर टेट्राड्स या माइक्रोस्पोर्स में डेवलप हो जाती है। तो इस तरीके से हमारे Cycas में मेल कोन के अंदर बहुत सारे लघु बीजाणुओं का निर्माण होता है। सो स्टूडेंट्स, आज हमने Cycas के PART-IV में Cycas में Vegetative reproduction किस प्रकार से होता है, साथ ही साथ इसमें मेल कोन का Structure और उसके डेवलपमेंट के बारे में भी पढ़ा। So this is all about today's lecture. Thank you.